च्छठे चरण की न्यूपती की प्रक्रिया चल रही है उसके लिए काउंसलिंग की प्रक्रिया चल रही है और मननिय उच्छ न्याले के निदेश के क्रम में हम लुगों को जो स्केडियूल था जो काउंसलिंग का उसे रिवाइस करना पड़ा है तो यह आप जिसको प्रिवाइस्ट स्केडियूल को देखेंगे तो आप देखेंगे कि जो छठे चरण का जो अंतिम बढ़ाव है वो है अनुमोदिल मेधा सुची एवं रोस्टर बिंदू के अधार पर चैनित अभियर्दियों की सूची और विद्यालेवार विशयवार लिक्ती का जिला के एनाइसी के वेंबसाइट पर प्रकाशन और इसके लिए टस बारह दो हजार इकीस तक की दिखी दी गए तो यह जो छटे चरंड की प्रक्रिया है यह डिसंबर 2021 तक चलेगी और विभाग का प्रयास रहेगा कि उसके इमेडियेटली बाद जितनी जल्दी हो सके हम साथवे चरंड की प्रक्रिया को प्रारव अगर से छटे चरंड में हम लोगों ने जो रिटियां ली है वो 30 जून 2019 तक लिए तो इस दर्मियान जो हमारी रिटियां है जो दो वर्षों में हुई है उनको भी साथवे चरंड में इसंबलित किया जाएगा और हम लोगों ने जो पतेख पंजायत में कुछ माधमिक शिक्षा के लिए विट्याल plano को प्रारुण किया है उसके लिए भी हमें शिक्षपों की जरुरत है क्योंकि कई विट्यालियों में 11 के रुक्षा प्रार्ण कि जा लिए तो विद्याले वार इसकी सभी इच्छा विभाब के द्वारा की जा रही है ताकि साथवे चरण में कितनी रिख्तियां हैं उनको हम आकलित करेंगे और साथी साथ उसका रोस्टर भी हम अप्रूफ कराएंगे जो भी चटे चरण के रिख्ति है जो हम नहीं भर पाएंगे किसी कारणबश तो वो आरक्षन खोटी बार उसको साथवे चरण में भी ट्रांसर कर दिया जाएगा इसलिए हमारे लिए बहुत आवश्यक है कि हम चटे चरण को पुरी तरीके से कप्लीट कर ले हम लोग सतत प् पर अनशील है कि साथवे चरण की काउंसलिंग को उसके लिए जो विक्यापद है वो यथाशीक्र विवाप्ति